हाय फ्रेंड्स, मैं धर्मेंद्र अपने यूट्यूब चैनल अमेजिंग पाठशाला में आप लोगों का स्वागत करता हूं। दोस्तों आज के वीडियो लेक्चर में मैं आप लोगों के लिए English Grammar का एक महत्वपूर्ण टॉपिक नरेशन या फिर डायरेक्ट या indirect speech को लेकर आया हूं। दोस्तों इस टॉपिक से रिलेटेड हर प्रकार के बोर्ड एग्ज़ामों और विभिन्न प्रकार के कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम में प्रश्न पूछे जाते हैं। तो आइए दोस्तों हम लोग अध्ययन करते हैं नरेशन के बारे में। तो दोस्तों नरेशन को हम मुख्यतः दो भाग में बांटते हैं। पहला क्या होता है दोस्तों, डायरेक्ट स्पीच। क्या होता है? Direct speech. Direct speech को दोस्तों हम प्रत्यक्ष कथन कहते हैं। क्या कहा जाता है हिंदी में? प्रत्यक्ष कथन। वहीं इसके दूसरे पार्ट की बात करें दोस्तों तो होता है आपका इनडायरेक्ट नरेशन या indirect speech, और इसको हिंदी में हम अप्रत्यक्ष कथन कहते हैं। क्या कहते हैं दोस्तों? अप्रत्यक्ष कथन। तो दोस्तों नरेशन क्या होता है? मुख्यतः इसके दो पार्ट होते हैं, एक डायरेक्ट स्पीच होता है, दूसरा indirect speech होता है, और नरेशन को ही हम स्पीच कहते हैं। तो दोस्तों अगर डायरेक्ट नरेशन की हम परिभाषा की बात करें तो जब दो, दोस्तों क्या होता है, जब हम किसी के कथन को ज्यों का त्यों उसी की तरह या उसी की भाषा में व्यक्त कर देते हैं तो उसे हम डायरेक्ट नरेशन कहते हैं। तो आइए दोस्तों इसको परिभाषा के से सीखते हैं। डायरेक्ट नरेशन, दोस्तों इसकी परिभाषा लिख लीजिए आप लोग। जब हम वक्ता, वक्ताओं के मतलब यहाँ दोस्तों बोलने वाला स्पीकर जो होता है, सब्जेक्ट जो होता है, उसकी बात हो रही है। जब हम वक्ता के कथन को, जब हम वक्ता के कथन को ज्यों का त्यों, जब हम वक्ता के कथन को ज्यों का त्यों व्यक्त कर देते हैं, कर देते हैं उसे डायरेक्ट नरेशन कहा जाता है, उसे डायरेक्ट नरेशन कहा जाता है।
जी हाँ दोस्तों, देख लीजिए इसको एक बार एक बार फिर। जब हम वक्ता के कथन को ज्यों का त्यों व्यक्त कर देते हैं उसे डायरेक्ट नरेशन कहते हैं। तो इसको एग्जाम्पल देख लेते हैं दोस्तों, जैसे Ram said to Shyam comma double inverted comma I am going to Varanasi. देखिए दोस्तों क्या है डायरेक्ट स्पीच में, Ram said to Shyam I am going to Varanasi. तो दोस्तों ये जो सेंटेंस आपका लिखा गया है ये डायरेक्ट स्पीच में है। तो इसको दोस्तों जब आप हिंदी में अर्थ निकालेंगे तो होगा राम सेड टू श्याम, यानी राम ने श्याम से कहा I am going to Varanasi, मैं वाराणसी जा रहा हूँ। तो दोस्तों ये आपका जो सेंटेंस है वह डायरेक्ट स्पीच में है। दोस्तों आगे हम बताएंगे कि डायरेक्ट स्पीच के क्या गुण होते हैं या कैसे हम उसको पहचानते हैं। तो आइए हम देखते हैं indirect speech के डिफिनेशन को। दूसरा पार्ट इसका है दोस्तों indirect speech, उसकी डिफिनेशन देख लेते हैं। indirect speech, ठीक है दोस्तों, indirect speech दोस्तों इसका परिभाषा होगा जब हम किसी के किसी के कथन या बात, जो भी लिख लीजिए, किसी के कथन का सारांश लेकर, जब हम किसी के कथन का सारांश लेकर उसे अपने शब्दों में व्यक्त करते हैं व्यक्त करते हैं तो उसे इनडायरेक्ट नरेशन कहा जाता है। इनडायरेक्ट नरेशन कहा जाता है। ठीक है दोस्तों, इसको थोड़ा मिटा देते हैं।
दोस्तों indirect speech का डिफिनेशन आपको बताया गया कि जब हम किसी के कथन का सारांश लेकर या फिर जब हम किसी के बात को कुछ नए शब्दों को जोड़कर हम अपने तरीके से व्यक्त करते हैं तो उसे हम indirect speech या फिर इनडायरेक्ट नरेशन कहते हैं। तो दोस्तों जो direct speech का जो आपका एग्जाम्पल था उसको लिख देते हैं, तब आपको समझ में आएगा। Ram said to Shyam comma double inverted comma I am going to Varanasi. देखिए दोस्तों ये जो आपका सेंटेंस है Ram said to Shyam I am going to Varanasi, ये आपका direct speech में है। अब दोस्तों जब हम इसी सेंटेंस को हम indirect speech में लिखेंगे या उसको व्यक्त करना चाहेंगे तो दोस्तों देखो उसको किस प्रकार करते हैं, आइए देखते हैं। अब यहाँ पे देखिए दोस्तों, राम यहाँ पे जो कि रिपोर्टिंग स्पीच का सब्जेक्ट है। आगे बताएंगे दोस्तों कि इतने पार्ट को क्या कहते हैं या फिर डबल इन्वर्टेड कामा पार्ट को उसको क्या कहते हैं, हम आगे अध्ययन करेंगे। तो इसको चेंज करते हैं, तो राम सेट टू को आप टोल्ड में कर देंगे। श्याम जो कि यहाँ पे रिपोर्टिंग स्पीच का ऑब्जेक्ट है वो चेंज नहीं होता है दोस्तों। कामा डबल इन्वर्टेड कामा हटा के आप कंजक्शन that लगाएंगे। आई जो कि फर्स्ट पर्सन है दोस्तों, तो ये हमेशा रिपोर्टिंग स्पीच के सब्जेक्ट के अनुसार चेंज होता है। तो यहाँ पे जो कि राम है नाउन है, थर्ड पर्सन में होता है, तो इसे आप ही कर देंगे वहाँ पे, क्योंकि राम सिंगुलर होता है तो ही हो जाएगा। टेंस यहाँ पे दिया है प्रेजेंट कंटिन्यूअस, तो इसको पास्ट में ले जाएंगे तो आपका पास्ट कंटिन्यूअस में वाज हो जाएगा क्योंकि ही सिंगुलर है। उसके बाद गोइंग टू वाराणसी। देखिए दोस्तों जो direct speech का सेंटेंस था कि Ram said to Shyam I am going to Varanasi, यानी राम ने श्याम से कहा मैं वाराणसी जा रहा हूँ। जब इसी को हम इनडायरेक्ट में या प्रत्यक्ष रूप से कहेंगे तो क्या होगा दोस्तों, Ram told Shyam that he was going to Varanasi. Ram Shyam से कहा कि वह वाराणसी जा रहा था। तो दोस्तों दोनों जो सेंटेंस है उसका अर्थ एक ही है, चाहे वो direct का हो चाहे इनडायरेक्ट का हो, लेकिन क्या है सेंटेंस को कहने का या फिर अपनी बात को कहने का तरीका यहाँ पर बदल गया है। तो दोस्तों direct speech वो होता है जब हम किसी के कथन को ज्यों का त्यों या फिर उसी के शब्दों में व्यक्त कर देते हैं तो वो आपका direct speech होता है। वहीं पर indirect speech की बात करें दोस्तों तो जब हम किसी के कथन का सारांश लेके या फिर जब हम किसी के कथन को अपने शब्दों में व्यक्त करते हैं तो उसे हम indirect speech कहते हैं। आगे देखते हैं दोस्तों, अब आगे हम देखेंगे दोस्तों कि डायरेक्ट स्पीच के पार्ट कौन-कौन के होते हैं, हम कैसे उसको मतलब पहचानेंगे या उसके पार्ट को क्या कहेंगे, उसके बारे में हम अध्ययन करेंगे। तो आइए देखते हैं डायरेक्ट स्पीच के पार्ट। डायरेक्ट स्पीच के पार्ट या डायरेक्ट स्पीच के भाग। ठीक है दोस्तों, तो यहीं पे ऊपर वाला जैसे जो एग्जांपल था उसी को ले लेते हैं। जैसे था Ram said to Shyam comma double inverted comma I am going to Varanasi. ठीक है दोस्तों, देखिए यहाँ पे जो आपका सेंटेंस है डायरेक्ट स्पीच में है, तो जो दोस्तों जो कामा और डबल इन्वर्टेड कामा होता है उससे पहले या जो बाहर का भाग होता है, यानी ये आपका जो डबल इन्वर्टेड कामा के अंदर है इसको हम कुछ और कहते हैं, और जो इससे बाहर या पहले का होता है उसे कुछ और कहते हैं ग्रामेटिकल लैंग्वेज में। तो दोस्तों जो भाग डबल इन्वर्टेड कामा के बाहर होता है या पहले होता है तो उसे हम क्या कहते हैं, रिपोर्टिंग स्पीच। क्या कहते हैं दोस्तों, रिपोर्टिंग स्पीच कहा जाता है इसको, रिपोर्टिंग स्पीच। और वहीं पे जो भाग डबल इन्वर्टेड कामा के अंदर होता है या फिर जो भाग रिपोर्टिंग स्पीच के सब्जेक्ट के द्वारा जो कहा गया होता है तो उसको जो अंदर रखा जाता है, या फिर जो भाग डबल इन्वर्टेड कामा के अंदर होता है तो उसको हम क्या कहते हैं, रिपोर्टेड स्पीच, रिपोर्टेड स्पीच। ठीक है दोस्तों, डायरेक्ट स्पीच का मतलब जो सेंटेंस होता है वो डबल इन्वर्टेड कामा के बाहर या पहले जो होता है उसे हम रिपोर्टिंग स्पीच, और जो डबल इन्वर्टेड कामा के अंदर का भाग होता है उसे हम रिपोर्टेड स्पीच कहते हैं। तो मुख्य रूप से इसके दो पार्ट होते हैं, लेकिन जब इसको एक एक पार्ट को आप डीप में जाके देखेंगे तो जैसे यहाँ पे देखिए राम है, राम जो कि रिपोर्टिंग स्पीच का क्या है यहाँ पे, ये सब्जेक्ट है। राम क्या है दोस्तों, रिपोर्टिंग स्पीच का सब्जेक्ट है, रिपोर्टिंग स्पीच का सब्जेक्ट। और वहीं पे बात करें सेट टू, तो सेट टू आपका क्या है, रिपोर्टिंग स्पीच का वर्ब है, या रिपोर्टिंग वर्ब भी कह सकते हैं, रिपोर्टिंग वर्ब।
और श्याम क्या है यहाँ पर दोस्तों, यहाँ पर श्याम आपका है रिपोर्टिंग स्पीच का ऑब्जेक्ट, रिपोर्टिंग स्पीच का यहाँ पे ऑब्जेक्ट है। ठीक है दोस्तों, आपको कुछ करना नहीं है। ये जो भाग है यानी डबल इन्वर्टेड कामा के बाहर, इसको रिपोर्टिंग स्पीच कहते हैं। जब उसके एक पार्ट अर्थात सब्जेक्ट की बात होगी तो आप कहेंगे रिपोर्टिंग स्पीच का सब्जेक्ट है। सेट टू की बात होगी तो रिपोर्टिंग स्पीच का वर्ब है। जब मतलब ऑब्जेक्ट की बात होगी <clears throat> यहाँ पर, क्योंकि श्याम ऑब्जेक्ट है तो आप बताएंगे कि ये रिपोर्टिंग स्पीच का ऑब्जेक्ट है। तो उसी प्रकार इसमें भी होता है दोस्तों। जैसे यहाँ पे है I am going to Varanasi, इसको तो हम संपूर्ण को रिपोर्टेड स्पीच कह देते हैं। और इसमें जब आई की बात करेंगे, अलग अलग भाग में डिवाइड करेंगे, तो आई आपका क्या है, पहले आपको रिपोर्टेड स्पीच बोल देना है। अगर सब्जेक्ट के स्थान पे सब्जेक्ट बोलना है, वर्ब के स्थान पे तो वर्ब बोलना है, या ऑब्जेक्ट के स्थान पे है तो ऑब्जेक्ट बोलना है। तो जैसे यहाँ पे आई सब्जेक्ट है तो आप बोलेंगे रिपोर्टेड स्पीच का सब्जेक्ट, रिपोर्टेड स्पीच का subject. I am going, I am going, इसे क्या कहेंगे दोस्तों, रिपोर्टेड स्पीच का वर्ब या रिपोर्टेड वर्ब बोल सकते हैं, रिपोर्टेड वर्ब। वाराणसी, क्योंकि ये ऑब्जेक्ट है तो आप इसे क्या बोलेंगे, रिपोर्टेड स्पीच का ऑब्जेक्ट, रिपोर्टेड स्पीच का ऑब्जेक्ट। ठीक है दोस्तों, आप लोगों को समझ में आ रहा होगा। तो एक बार इसको पुनः देख लेते हैं। ये आपका जो सेंटेंस है वो डायरेक्ट स्पीच में है दोस्तों। संपूर्ण को हम डायरेक्ट स्पीच या डायरेक्ट नरेशन में भी कह सकते हैं जो सेंटेंस है। इसके अलग अलग भागों की बात करें तो ये जो आपका कामा डबल इन्वर्टेड कामा है उसके अंदर का भाग जो है I am going to Varanasi, ये क्या है आपका रिपोर्टेड स्पीच है। इसमें आया हुआ सब्जेक्ट रिपोर्टेड स्पीच का सब्जेक्ट है। जो I am going है ये वर्ब है आपका, तो ये रिपोर्टिंग स्पीच का वर्ब कहलाता है। उसके बाद वाराणसी ऑब्जेक्ट है तो रिपोर्टेड स्पीच का ऑब्जेक्ट। वहीं पर जो डबल इन्वर्टेड कामा के पहले या बाहर का भाग होता है तो इसको हम रिपोर्टिंग स्पीच कहते हैं। तो अगर एक एक शब्द की बात किया जाए तो राम है यहाँ पे सब्जेक्ट के स्थान पे है, तो आप बताएंगे कि ये राम जो है रिपोर्टिंग स्पीच का सब्जेक्ट है। सेट टू क्या है, रिपोर्टिंग स्पीच की वर्ब है, और श्याम क्या है, रिपोर्टिंग स्पीच का ऑब्जेक्ट है। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों आप लोगों को समझ में आ रहा होगा। तो आइए अब आगे देखते हैं। दोस्तों जो हम लोगों ने अभी डायरेक्ट स्पीच के पार्ट को देखा है कि रिपोर्टिंग स्पीच क्या होता है और रिपोर्टेड स्पीच क्या होता है, इसको आइए हम डेफिनेशन के माध्यम से सीखने का प्रयास करते हैं। तो दोस्तों रिपोर्टिंग स्पीच के बारे में हम लोग अब अध्ययन करेंगे, उसको परिभाषा के माध्यम से जानने का प्रयास करेंगे। आइए देखते हैं दोस्तों इसकी परिभाषा क्या होती है। दोस्तों रिपोर्टिंग स्पीच आपको बताया गया कि डबल इन्वर्टेड कामा के बाहर या फिर पहले जो भाग होता है उसे रिपोर्टिंग स्पीच कहते हैं। तो आइए दोस्तों उसी को देखते हैं। DIRECT SPEECH के DIRECT SPEECH के इन्वर्टेड कामा इन्वर्टेड कामा, ठीक है दोस्तों, DIRECT SPEECH के इन्वर्टेड कामा के पहले या बाहर के भाग को रिपोर्टिंग स्पीच कहते हैं, रिपोर्टिंग स्पीच कहते हैं। ठीक है दोस्तों, DIRECT SPEECH के इन्वर्टेड कामा के पहले या बाहर के भाग को हम क्या कहेंगे? रिपोर्टिंग स्पीच कहेंगे। और वहीं पर दोस्तों ये जो आपका सेट टू है ये रिपोर्टिंग स्पीच का वर्ब है, तो यानी आप कह सकते हैं इसमें आए हुए वर्ब को रिपोर्टिंग वर्ब कहते हैं। क्या कहते हैं दोस्तों? रिपोर्टिंग वर्ब वर्ब कहते हैं। अब इसके दूसरे पार्ट को देख लेते हैं दोस्तों। आपका जो कि रिपोर्टिंग स्पीच के बाद जो डबल इन्वर्टेड कामा के अंदर होता है उसको हम रिपोर्टेड स्पीच कहते हैं। तो उसके बारे में परिभाषा लिख लेते हैं, समझ लेते हैं कि उसकी परिभाषा क्या होती है। रिपोर्टेड स्पीच, इसको देख लेते हैं दोस्तों। जो कुछ वक्ता, वक्ता दोस्तों यहाँ स्पीकर से मतलब है, रिपोर्टिंग स्पीच के सब्जेक्ट से मतलब है, जो कुछ वक्ता द्वारा कहा जाता है, कहा जाता है उसे इन्वर्टेड कामा में रखा जाता है, उसे इन्वर्टेड कामा के अंदर रखा जाता है, अंदर रखा जाता है।
और इसमें आए हुए इसमें आए हुए वर्ब को रिपोर्टेड वर्ब कहते हैं, रिपोर्टेड वर्ब कहते हैं। आइए दोस्तों अब आगे देखते हैं डायरेक्ट स्पीच के मुख्य बिंदु। जी हाँ दोस्तों, डायरेक्ट स्पीच के मुख्य बिंदु या मुख्य बातें, उसके बारे में सीखें थोड़ा सा। डायरेक्ट स्पीच के मुख्य बिंदु या मुख्य बातें, मुख्य बिंदु। इसमें पहला पॉइंट है दोस्तों कि डायरेक्ट स्पीच में वक्ता या स्पीकर के कथन को इन्वर्टेड कामा के अंदर रखा जाता है। ठीक है दोस्तों, डायरेक्ट स्पीच में वक्ता के कथन को, डायरेक्ट स्पीच में वक्ता के कथन को या बात को इन्वर्टेड कामा के अंदर रखा जाता है। ठीक है दोस्तों, जो डायरेक्ट स्पीच होता है उसमें जो वक्ता होता है या स्पीकर है या जो सब्जेक्ट होता है रिपोर्टिंग स्पीच का, उसको हम उसकी बात को इन्वर्टेड कामा के अंदर रखते हैं। दूसरा पॉइंट देख लेते हैं दोस्तों, जो कि है रिपोर्टिंग स्पीच या रिपोर्टेड वर्ब के बाद कामा का प्रयोग होता है। ठीक है दोस्तों, दूसरा पॉइंट है रिपोर्टिंग स्पीच, रिपोर्टिंग स्पीच या रिपोर्टिंग वर्ब के बाद, या रिपोर्टिंग वर्ब के बाद कामा का प्रयोग किया जाता है, का प्रयोग किया जाता है। अगला और आखिरी पॉइंट देख लेते हैं दोस्तों कि इन्वर्टेड कामा के अंदर का जो पहला अक्षर होता है दोस्तों, इन्वर्टेड कामा, इन्वर्टेड कामा के अंदर का प्रथम अक्षर कैपिटल लेटर में होता है। किसमें होता है दोस्तों? कैपिटल लेटर में, कैपिटल लेटर में लिखा जाता है, में होता है। ठीक है दोस्तों, ये डायरेक्ट स्पीच के मुख्य बिंदु थे कि डायरेक्ट स्पीच में वक्ता के कथन को या किसी की कही बात को इन्वर्टेड कॉमा में हमेशा रखते हैं। दूसरा पॉइंट है रिपोर्टिंग स्पीच या रिपोर्टिंग वर्ब के बाद कामा का प्रयोग किया जाता है। तीसरा पॉइंट है इसका इन्वर्टेड कामा के अंदर का प्रथम अक्षर कैपिटल लेटर या फिर बड़े अक्षरों में लिखा जाता है। ठीक है दोस्तों, आइए आगे देखते हैं। दोस्तों टेंस को पढ़ने से पहले हम लोगों को नंबर, पर्सन, जेंडर और टेंस का ज्ञान होना बहुत ज़रूरी होता है। दोस्तों अगर हमें नंबर, पर्सन और टेंस के बारे में जानकारी नहीं है तो हम डायरेक्ट या indirect speech को या फिर नरेशन को अच्छी तरह से समझ नहीं पाएंगे। तो दोस्तों टेंस तो लोग शुरू से ही पढ़ते हैं, तो मुझे आशा है कि आप लोग पढ़े होंगे पहले से, तो उसके बारे में तो डिस्कशन हम कम करेंगे, लेकिन नंबर, पर्सन और जेंडर के बारे में थोड़ा सा आपको हम बता देते हैं। आइए दोस्तों नंबर के बारे में जान लेते हैं। नंबर, ठीक है दोस्तों, नंबर को ग्रामेटिकल लैंग्वेज वचन कहते हैं। वैसे नंबर में संख्या होता है, लेकिन यहाँ नंबर को ग्रामेटिकल लैंग्वेज में वचन कहा जाता है। तो दोस्तों नंबर या वचन क्या होता है? तो दोस्तों ऐसा कोई भी शब्द जिससे एक या एक से अधिक व्यक्ति या वस्तुओं का बोध होता है तो उसे हम नंबर या फिर वचन कहते हैं। ठीक है दोस्तों, आइए इसकी परिभाषा देख लेते हैं। ऐसा कोई भी शब्द जो एक या एक से अधिक, एक या एक से अधिक वस्तुओं या व्यक्तियों का बोध कराता है तो उसे नंबर कहा जाता है, उसे नंबर या वचन कहा जाता है। ठीक है दोस्तों, ऐसा कोई भी शब्द जो एक या एक से अधिक व्यक्तियों या वस्तुओं के बारे में बताए या हमें जानकारी दे तो उसे हम नंबर कहते हैं। तो दोस्तों इसके एग्जाम्पल के माध्यम से देखने का प्रयास करते हैं। जैसे बुक, ठीक है दोस्तों, बुक हो गया, पेन, टेबल, मैन।
toys, boys, it's. ठीक है दोस्तों, बुक आपका सिंगुलर है, पेन ये भी सिंगुलर है, टेबल ये भी सिंगुलर है, लेकिन मैन देख रहे हैं दोस्तों, मैन से मैन बना है तो मैन सिंगुलर होता है लेकिन उसका प्लूरल मैन होता है। टॉयज ये भी प्लूरल है और बॉयज़ ये भी आपका प्लूरल है। दोस्तों तो आप लोग समझ गए होंगे कि नंबर क्या होता है। तो दोस्तों नंबर ऐसे शब्द होते हैं जिनसे एक या एक से अधिक वस्तुएं या व्यक्तियों का बोध होता है। तो आइए दोस्तों देखते हैं कि नंबर के प्रकार, यानी नंबर कितने प्रकार के होते हैं। तो types of number, types of number यानी वचन के प्रकार या फिर नंबर के प्रकार। तो दोस्तों ये दो प्रकार के होते हैं। तो पहला क्या होता है आपका सिंगुलर नंबर, सिंगुलर नंबर, और वहीं पे इसका दूसरा पार्ट होता है आपका प्लूरल नंबर। क्या होता है दोस्तों? Plural number. नंबर दो प्रकार के, सिंगुलर और प्लूरल। सिंगुलर को हम हिंदी में एक वचन कहते हैं और प्लूरल को बहुवचन कहते हैं। आइए दोस्तों सिंगुलर नंबर के बारे में सीखते हैं। तो दोस्तों सिंगुलर नंबर जैसा कि नाम से ही पता चल रहा है, सिंगुलर से मतलब सिंगल से मतलब है दोस्तों, सिंगल मतलब एक होता है, तो सिंगुलर नंबर मतलब एक वचन। इसको हिंदी में क्या कहते हैं हम? एक वचन कहते हैं दोस्तों। अब इसको जब आप डिफिनेशन के रूप में देखेंगे तो सिंगुलर नंबर या फिर एक वचन से हमें केवल एक वस्तु, व्यक्ति या स्थान का बोध होता है। तो आइए इसको परिभाषा को लिख लेते हैं। एक वचन से केवल एक व्यक्ति या वस्तु का बोध होता है। ठीक है दोस्तों, सिंगुलर नंबर से सिर्फ एक व्यक्ति या वस्तु का बोध होता है। तो जैसे एग्जाम्पल में देख लेते हैं, एग्जाम्पल में आपका हो जाएगा cow, book, pen, child, etc. और दूसरा इसका जो है दोस्तों पार्ट वो है आपका प्लूरल नंबर। क्या है दोस्तों? प्लूरल नंबर। इसका दूसरा नंबर का पार्ट होता है प्लूरल नंबर। प्लूरल नंबर को दोस्तों हम हिंदी में बहुवचन कहते हैं। क्या कहते हैं दोस्तों? बहुवचन कहते हैं। इसकी डिफिनेशन देख लेते हैं। तो दोस्तों बहुवचन से हमेशा एक से अधिक यानी बहुवचन प्लूरल दिया है तो प्लूरल नंबर वे होते हैं जिससे हमेशा एक से अधिक व्यक्ति एवं वस्तुओं का बोध होता है। आइए देख लेते हैं। बहुवचन से हमेशा एक से अधिक एक से अधिक व्यक्तियों या वस्तुओं का बोध होता है। प्लूरल नंबर से हमेशा एक से अधिक वस्तुएं या व्यक्तियों का बोध होता है। तो जैसे एग्जांपल में इसी को देख लेते हैं, जैसे यहाँ पे काऊ दिया था तो काऊ का प्लूरल दोस्तों क्या हो जाएगा आपका, काउज हो जाएगा। क्या हो जाएगा, काउज हो जाएगा। बुक दिया है वहाँ पे सिंगुलर था, लेकिन इसका प्लूरल क्या हो जाएगा, बुक्स हो जाएगा। पेन है तो पेन्स हो जाएगा। और चाइल्ड का क्या हो जाएगा दोस्तों, प्लूरल चिल्ड्रेन हो जाएगा। क्या होगा, चिल्ड्रेन हो जाएगा। दोस्तों इसमें देख रहे हैं कि लास्ट में एस लगा है इन तीनों में तो एक प्लूरल बना, लेकिन चाइल्ड में एस नहीं लगा है, वो चिल्ड्रेन बन गया है। तो ये इसको बदलने के विभिन्न रूल होते हैं, तो उसको फिर कभी हम डिस्कस करेंगे। तो आइए दोस्तों अब आगे देखते हैं, आ, नंबर के बाद पर्सन के बारे में अध्ययन करते हैं। ठीक है दोस्तों, पर्सन के बारे में। तो पर्सन जो दोस्तों जो होता है आपका वो प्रोनाउन के अंतर्गत आता है। तो आप लोग पढ़े होंगे, पार्ट्स ऑफ स्पीच में लोग शुरू से ही पढ़ते रहते हैं। तो आइए देखते हैं पर्सन क्या होता है। ठीक है दोस्तों, पर्सन पर्सन दोस्तों जो ग्रामेटिकल लैंग्वेज में ये क्या होता है, बेसिकली तीन प्रकार का होता है। कितने प्रकार का पर्सन? तीन प्रकार का होता है, जिसको हम फर्स्ट पर्सन, सेकंड पर्सन और थर्ड पर्सन कहते हैं। ठीक है दोस्तों, तो फर्स्ट पर्सन में आपका क्या आता है, फर्स्ट पर्सन में जो प्रोनाउन आते हैं आई और वी आता है। क्या आता है दोस्तों, आई और वी। ये आपका सब्जेक्टिव केस में है। और उसके बाद आई का ऑब्जेक्ट क्या होता है, मी होता है, और वी का अस होता है। आई का पजेसिव क्या होता है दोस्तों, माई और माइन होता है। वहीं पर वी का पजेसिव आपका आवर और आवर्स होता है। तो ये आपका फर्स्ट पर्सन में आई और वी आता है दोस्तों। आई क्या होता है, ग्रामेटिकल ढंग से तो ये सिंगुलर होता है, लेकिन अपने साथ हमेशा प्लूरल वर्ब लेके चलता है या प्लूरल हेल्पिंग वर्ब कह सकते हैं, और वी हमेशा प्लूरल होता है। ठीक है दोस्तों, और आई और वी का प्रयोग हम हमेशा जेंडर की बात की जाए तो मेल और फीमेल दोनों के साथ यूज़ करते हैं। और सेकंड पर्सन में देख लेते हैं क्या क्या आता है आपका। सेकंड पर्सन में दोस्तों आपका सिर्फ यू आता है, यू आता है, इसका ऑब्जेक्ट भी यू होता है, यानी यू का सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट सेम होता है। और इसका पॉजिटिव की बात किया जाए तो योर और योर्स होता है। ठीक है दोस्तों, और थर्ड पर्सन की बात की जाए दोस्तों, थर्ड पर्सन, तो इसमें आपका ही आता है, सी आता है, दे आता है, प्लस सभी नाउन, ऑल नाउन, जितने भी नाउन होते हैं दोस्तों वो सब क्या होते हैं आपके, वो थर्ड पर्सन में कंसीडर किए जाते हैं। तो इसमें थर्ड पर्सन से ही दिया है, ये मेल के लिए यूज होता है। तो ही आपका क्या है, इसका ऑब्जेक्ट क्या हो जाएगा, हिम हो जाएगा। क्या हो जाएगा दोस्तों, हिम हो जाएगा। पजेसिव इसका हिज होता है। और सी का ऑब्जेक्ट देख लिया जाए तो सी का ऑब्जेक्ट हर, पजेसिव हर और हर्स दोनों होता है। ठीक है दोस्तों, सी का ऑब्जेक्ट हर होता है। आगे देखते हैं दे, दे जो कि सब्जेक्टिव फॉर्म है, तो इसका ऑब्जेक्ट क्या होता है, देम, और इसका पजेसिव देयर और देयर्स। ठीक है दोस्तों, ये आपका पर्सन होता है। पर्सन मुख्यतः तीन प्रकार के, फर्स्ट पर्सन, सेकंड पर्सन और थर्ड पर्सन। फर्स्ट पर्सन में आपका आई और वी आता है, सेकंड में सिर्फ यू होता है और थर्ड में he, she, it, they plus सभी नाउन क्या होता है थर्ड पर्सन में कंसीडर किए जाते हैं। आइए दोस्तों आगे देखते हैं जेंडर। ठीक है दोस्तों, जेंडर आप लोग जेंडर पढ़े होंगे। तो जेंडर को दोस्तों हम हिंदी में क्या कहते हैं, लिंग कहते हैं। ठीक है दोस्तों, और जेंडर मुख्यतः चार प्रकार का आपका होता है। कितने प्रकार का? चार प्रकार का। पहला देख लेते हैं इसके पार्ट को। पहला आपका होता है मैस्कुलिन जेंडर। क्या होता है दोस्तों? मैस्कुलिन जेंडर, जिसको हिंदी में हम क्या कहते हैं, पुल्लिंग। क्या कहते हैं दोस्तों? पुल्लिंग कहा जाता है। मैस्कुलिन जेंडर को हम पुल्लिंग कहते हैं। तो दोस्तों इसकी परिभाषा देख लेते हैं। तो पुल्लिंग मतलब पुरुष से मतलब है। तो ऐसा कोई भी शब्द जो पुरुष या नर जाति का बोध कराए उसे क्या कहते हैं, मैस्कुलिन जेंडर कहते हैं। ठीक है दोस्तों, तो ऐसा कोई भी शब्द, ऐसा कोई भी शब्द जो पुरुष या नर जाति का बोध कराए उसे क्या कहा जाता है दोस्तों? मैस्कुलिन जेंडर, मैस्कुलिन जेंडर कहते हैं। ठीक है, तो ऐसा कोई भी शब्द जो पुरुष अथवा नर जाति के बारे में बताए वो आपका क्या होता है, मैस्कुलिन जेंडर होता है। तो इसका एग्जाम्पल देख लेते हैं दोस्तों। जैसे आपका एग्जाम्पल में आ, किंग, फादर, ब्रदर, बॉय, ठीक है दोस्तों, लायन, etc। तो दोस्तों ये आपका जो किंग है, फादर, ब्रदर, बॉय, लायन, ये सब आपके क्या हैं, मैस्कुलिन जेंडर के अंतर्गत आते हैं। इसके दूसरे पार्ट को देख लेते हैं दोस्तों। इसका दूसरा भाग क्या होता है आपका, फेमिनाइन जेंडर। ठीक है दोस्तों, फेमिनाइन जेंडर, इसको हिंदी में हम क्या कहते हैं, स्त्रीलिंग। क्या कहा जाता है दोस्तों, स्त्रीलिंग। तो फेमिनाइन जेंडर के बारे में जान लेते हैं। तो दोस्तों ऐसा कोई भी शब्द जो महिलाओं या स्त्रियों के बारे में बताए वो क्या होता है आपका, फेमिनाइन जेंडर होता है। तो देख लेते हैं दोस्तों, ऐसा कोई भी शब्द जो महिलाओं या स्त्रियों के बारे में बताए उसे फेमिनाइन जेंडर कहते हैं, फेमिनाइन जेंडर कहते हैं। ठीक है दोस्तों, स्त्रियों या फिर महिलाओं के बारे में जानकारी देने वाले या उसके जेंडर को या लिंग को बताने वाले शब्दों को हम क्या कहेंगे, फेमिनाइन जेंडर कहते हैं। तो इसका एग्जाम्पल देख लेते हैं दोस्तों। जैसे आपका एग्जाम्पल में आपका हो जाएगा क्वीन हो जाएगा, जैसे किंग का क्वीन होता है, फादर का मदर हो जाएगा, ब्रदर का सिस्टर लिख सकते हैं आप, सिस्टर, बॉय का गर्ल हो जाएगा। ठीक है, तो ऐसे ही मतलब जो स्त्रियों के बारे में जानकारी दे उसे हम क्या कहेंगे, वुमन हो गया, इट्सी। ठीक है दोस्तों, आइए दोस्तों इसके तीसरे पार्ट को देखते हैं जो कि होता है इसका कॉमन जेंडर। ठीक है दोस्तों, कॉमन जेंडर, इसका तीसरा पार्ट कॉमन जेंडर। पहला आपका क्या था, मैस्कुलिन जेंडर, दूसरा फेमिनाइन, तीसरा आपका कॉमन जेंडर होता है। तो कॉमन जेंडर को दोस्तों हम हिंदी में क्या कहते हैं, उभयलिंग कहते हैं। ठीक है दोस्तों, उभयलिंग। तो दोस्तों इसकी परिभाषा की बात की जाए तो दोस्तों क्या होता है, कॉमन जेंडर जो होता है तो ऐसा कोई भी शब्द जिसमें स्त्री और पुरुष दोनों का बोध हो वो क्या होता है आपका कॉमन जेंडर या फिर उसको उभयलिंग कहते हैं। तो आइए देखते हैं ऐसा कोई भी शब्द जो महिलाओं और पुरुषों दोनों का बोध कराए कराए उसे कॉमन जेंडर कहा जाता है। ठीक है दोस्तों, कॉमन जेंडर कहा जाता है। कॉमन जेंडर वो होता है जिसमें महिला पुरुष दोनों आ जाते हैं। जैसे एग्जाम्पल के माध्यम से इसको देखना चाहें तो आपका हो जाएगा स्टूडेंट, स्टूडेंट, चाइल्ड हो गया। ठीक है दोस्तों, डॉक्टर, टीचर, ऐसे बहुत सारे शब्द हैं जो कि महिला पुरुष दोनों आते हैं। जैसे स्टूडेंट हो गया तो स्टूडेंट में छात्र होता है तो छात्र छात्र यानी गर्ल्स बॉयज़ दोनों आ जाते हैं। तो चाइल्ड है तो चाइल्ड मीन्स बच्चा होता है, तो इसमें मेल फीमेल दोनों को बच्चा कहा जाता है। डॉक्टर है तो डॉक्टर में मेल फीमेल जो होते हैं उन्हीं को हम डॉक्टर कह देते हैं। टीचर में इसमें दोनों आ जाते हैं आपका मेल और फीमेल। आइए दोस्तों जेंडर के हम चौथे पार्ट के बारे में जान लेते हैं, जो कि होता है आपका न्यूटर जेंडर। ठीक है दोस्तों, न्यूटर जेंडर को हिंदी में नपुंसक लिंग कहते हैं। तो, तो न्यूटर जेंडर दोस्तों वो होता है जो नॉन लिविंग वस्तुओं या निर्जीव वस्तुओं के लिए प्रयोग किया जाता है। तो इसको परिभाषा अगर लिखा जाए तो देख लेते हैं दोस्तों। ऐसा कोई भी शब्द जो निर्जीव या नॉन लिविंग, निर्जीव या नॉन लिविंग वस्तुओं के लिए प्रयोग किए जाते हैं किए जाते हैं उसे न्यूटर जेंडर कहा जाता है, उसे न्यूटर जेंडर कहा जाता है। एग्जाम्पल देख लेते हैं दोस्तों, जैसे आपका ट्री हो गया, book, pen, pencil, chair, duster, है ना, स्कूल, ये सब आपका क्या है, नॉन लिविंग है। तो दोस्तों इस प्रकार से हमने नंबर, पर्सन और जेंडर को संक्षिप्त तरीके से पढ़ा। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है आप लोगों को ये पसंद आया होगा। अगर दोस्तों पसंद आया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को अवश्य सब्सक्राइब करें।